हेलो गाइस, ये रहा आपका कोटक महिंद्रा लीग रुपए प्लेटिनियम credit card, जिसका मैं आपको आज के इस वीडियो में पिन जनरेट करके बताऊंगा और इसके क्या-क्या फीचर्स हैं, बेनिफिट हैं, वो भी आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए guys, without wasting time video को स्टार्ट करते हैं। गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को SCRIBE कर लीजिए। तो सबसे पहले गाइस हम बात करते हैं इसके डिजाइन की। तो गाइस आप देख सकते हैं इसका जो डिजाइन है वो काफी बेहतरीन लुक दिया गया है और क्वालिटी भी इस कार्ड की काफी अच्छी है। तो ये वाईफाई CREDIT CARD है जो कि लीग इसका नेम है और ये रुपे प्लेटिनियम CREDIT CARD है। पीछे से आपको कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपका सीवीवी कोड होता है, जिसको मैंने अभी यहाँ पे एक व्हाइट टेप से इसको कवर कर दिया है प्राइवेसी रीजन की वजह से। यहाँ पे आपका CREDIT CARD का नंबर होता है, व्हाइट पट्टी के नीचे मैंने यहाँ पे इस पर व्हाइट टेप लगा दिया और यहाँ आपका नेम इस पर लिखा होगा। तो गाइस इसका कार्ड का डिजाइन है काफी बेहतरीन है, एकदम स्लिम है, आप इसको देख सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं इसकी फीचर्स की और बेनिफिट्स की। तो गाइस इसको आप अपने यूपीआई एप्लीकेशन से भी ऐड कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं और आप डायरेक्टली यूपीआई से पेमेंट करेंगे तो आपके कार्ड से डेबिट हो जाएगा अमाउंट, यानी कि आप CREDIT CARD से यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस हम जान लेते हैं कि इस CREDIT CARD की ज्वाइनिंग फी क्या है या फिर एनुअल चार्जेस क्या है। तो गाइस मैं आपको बता दूं, इसमें आपको कोई भी एनुअल चार्जेस नहीं पे करना है और ना ही कोई इस CREDIT CARD की कोई ज्वाइनिंग फी है, यानी कि ये card life time free credit card है। अब गाइस बात करते हैं इसके सेकंड बेनिफिट की। तो गाइस अगर आप गाड़ी में पेट्रोल वगैरह भरवाते हैं तो आपको इसमें एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ हो जाएगा। अब गाइस तीसरा जो बेनिफिट है इसका गाइस ये है कि आपको यहाँ पे अनलिमिटेड यानी कि काफी सारे रिवॉर्ड्स पॉइंट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप वन फिफ्टी रुपीज स्पेंड करते हैं तो आपको अप टू एट रिवॉर्ड्स पॉइंट्स इस कार्ड में देखने के लिए मिल जाएंगे। तो काफी सारे बेनिफिट्स के साथ ये कार्ड आता है। और सबसे बड़ा जो बेनिफिट है गाइस, जैसे कि मैं आपको बता ही चुका हूं कि आप इस कार्ड को अपने यूपीआई एप्लीकेशन से कनेक्ट करके यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं। तो इसका डिजाइन भी काफी बेहतरीन है और ये रुपे कार्ड है जो कि रुपे एक इंडियन गेटवे ऑफ पेमेंट है। तो गाइस काफी बेहतरीन CREDIT CARD हमें मिला है कोटक बैंक की तरफ से। आपको ये कार्ड कैसा लगा आप मुझे comment करके जरूर बताइएगा। अब मैं आपको गाइस इसका प्रोसेस बताता हूं, यानी कि इस CREDIT CARD का पिन जनरेट कैसे करना फर्स्ट टाइम मैं आपको वो भी बता देता हूं। गाइस CREDIT CARD के पिन जनरेट करने के मैं आपको दो तरीके बताता हूं। पहला तरीका तो यह है गाइस कि आपको जब ये CREDIT CARD मिलेगा तो एनवेलप में आपको एक इस प्रकार से पेपर मिलेगा जिसपे कि आपको एक क्यूआर कोड देखने के लिए मिलेगा। इसको आप अपने कैमरे के स्कैनर से स्कैन करेंगे तो आपको ये डायरेक्टली उस वेबसाइट पर ले जाएगा जहां पे आपको पिन जनरेट करना है। या फिर गाइस दूसरा तरीका, अगर आप कोटक महिंद्रा के एप्लीकेशन यूज करते हैं, आप कोटक के ऑलरेडी कस्टमर हैं, आप CREDIT CARD या उसमें ऑलरेडी कोई बैंक अकाउंट वगैरह होल्ड करते हैं, तो आप उसकी नेट बैंकिंग की जो एप्लीकेशन है मोबाइल बैंकिंग की, वो लॉगिन करके वहां पे आप CREDIT CARD के ऑप्शन में जाके पिन जनरेट कर सकते हैं। तो मैं जो आपको तरीका बताने वाला हूं गाइस, इसमें ये आपको क्यूआर कोड के थ्रू बताने वाला हूं, क्योंकि ये बहुत ही ईजी और आसान तरीका है और ये इंस्टेंट तरीका एकदम से ही आपके CREDIT CARD का पिन जनरेट हो जाएगा। तो गाइस आपने अपने मोबाइल का कैमरा ओपन करना है। जैसे आप कैमरा ओपन करेंगे यहाँ पे गाइस आपको स्कैनर का एक बटन दिखाई देगा कैमरे में आपके, तो आपने इस पे क्लिक कर देना। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे गाइस ये स्कैन कर लेगा क्यूआर कोड को। जैसे ये स्कैन कर लेगा आपने सर्च बटन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे, ये आपको कोटक महिंद्रा की CREDIT CARD का पिन जनरेट करने वाली वेबसाइट्स पर ले जाएगा। यहाँ पे गाइस आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। तो आपने गाइस क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे गाइस आपका CREDIT CARD है, डेबिट कार्ड है या फॉरेक्स कार्ड है, वो ऑप्शन को आपने सिलेक्ट करना है। तो मेरा CREDIT CARD है तो हम इसको CREDIT CARD को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे हम CREDIT CARD को सिलेक्ट कर लेंगे, अब यहाँ पे हमें कुछ डिटेल इंटर करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे गाइस हमें अपने CREDIT CARD का नंबर इंटर करना होगा और यहाँ पे नीचे उसकी expiry date, month, year select करना होगा, इंटर करना होगा और यहाँ पे आपको सीवीवी कोड इंटर करना है। उसके बाद गाइस नीचे आपको सिक्स डिजिट का जो पिन आप रखना चाहते हैं, जो पिन क्रिएट करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पे पहले इंटर करना है। यहाँ पे सिक्स डिजिट का पिन कोड, फिर यहाँ पे आपको री इंटर करना है सिक्स डिजिट का पिन कोड। उसके बाद गाइस आपने कंफर्म बटन पे क्लिक करना है। तो मैं अभी अपनी सारी डिटेल आपको एंटर करके दिखा देता हूँ। कार्ड की डिटेल गाइस आपने इस प्रकार से एंटर कर लेनी है, फिर आपने कंफर्म बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे प्रोसेस हो जाएगी। रिक्वेस्ट प्रोसेस होते ही आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी को आपने यहाँ पे एंटर करना होगा। ओटीपी एंटर करने के बाद गाइस आपने सबमिट बटन पे क्लिक कर देना। जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको गाइस दिखा देगा कि आपका सक्सेसफुली पिन जनरेट हो गया है। यह भी आप देख सकते हैं कि मेरा जो CREDIT CARD है उसका सक्सेसफुली मैंने CREDIT CARD का पिन जनरेट कर लिया है। तो इस तरीके से गाइस आपको अपने CREDIT CARD का पिन जनरेट कर लेना है। गाइस आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपको मेरा VIDEO अच्छा लगा हो तो प्लीज VIDEO को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए। और हाँ गाइस, अगर आपको अभी तक इस VIDEO में कुछ समझ नहीं आया या कुछ और भी एडिशनल आप किसी भी टॉपिक के बारे में मुझसे कुछ जानना चाहते हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा और आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO में, तब तक के लिए जय हिंद।